स्वागत है आप सभी का बैंक Expert के एक फ्रेश वीडियो में। अगर आपकी इनकम का एक मेजर हिस्सा हर महीने फ्यूलिंग में चला जाता है देन उस केस में आपके पास में एक fuel credit card होना चाहिए जिससे आप हर महीने कुछ एडिशनल सेविंग कर सके फ्यूलिंग करा के। तो इस वीडियो में मैं Axis Indian Oil credit card के बारे में बताने वाला हूँ, क्योंकि इस कार्ड से आप जो है फाइव परसेंट तक की वैल्यू बैक ले सकते हो जब आप फ्यूलिंग कराओगे इस कार्ड का यूज़ करके, और इस कार्ड पर टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है मूवी टिकट्स पर, और भी काफ़ी सारे benefit Axis Indian Oil credit card offer करता है। तो इस वीडियो में मैं इस कार्ड पर मिलने वाले सारे बेनिफिट एंड चार्जेस के बारे में पूरी डिटेल में बात करने वाला हूं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं, मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हो बैंक Expert चैनल। अगर आपको हमारी वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगे तभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा एंड वीडियो को भी लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए अब डिटेल में जानते हैं Axis Indian Oil credit card पर मिलने वाले बेनिफिट्स के बारे में। स्टार्ट करते हैं इस कार्ड के वेलकम बेनिफिट से। तो एज अ वेलकम बेनिफिट इस कार्ड पर one thousand two fifty H reward point मिल जाते हैं। अगर कार्ड मिलने के थर्टी डेज के अंदर में आप indian oil के किसी भी फ्यूल स्टेशन से फिलिंग कराओगे तो वन थाउजेंड टू फिफ्टी आपको एज रिवार्ड पॉइंट मिल सकते हैं, जिसकी एक्चुअल वैल्यू होगी टू फिफ्टी रुपीज़ के आसपास। तो ऐसा आप बोल सकते हो कि ऐसा वेलकम बेनिफिट आपको टू फिफ्टी रुपीज़ तक का बेनिफिट मिलेगा जब आप इस कार्ड से फर्स्ट टाइम फ्यूलिंग कराओगे indian oil के फ्यूल स्टेशन पे। तो आप जानते हैं इस कार्ड पर मिलने वाले रेगुलर बेनिफिट्स के बारे में। ये कार्ड ऑफर करता है फोर परसेंट की value back on fuel transaction. तो अगर आप indian oil के किसी भी फ्यूल स्टेशन पे हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड करते हो तो उसके अगेंस्ट में ट्वेंटी रिवार्ड पॉइंट मिलेगा, लेकिन आपको मिनिमम फोर हंड्रेड से लेके फोर थाउजेंड के बीच में ही फ्यूलिंग करानी पड़ेगी, तभी आप हंड्रेड के स्पेंड पर ट्वेंटी रिवार्ड पॉइंट अर्न कर सकते हो। और इसकी एक मंथली कैपिंग है, पर मंथ आप फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक अगर फ्यूलिंग कराओगे तभी ये रिवार्ड पॉइंट्स आपको मिलेंगे। इसके अलावा वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर भी इस कार्ड पर मिलता है। तो अगर आप फोर हंड्रेड से लेके फोर थाउजेंड के बीच में फ्यूलिंग कराते हो तो पर मंथ फिफ्टी रुपीज़ तक की सेविंग कर सकते हो। तो वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिल रहा है और फोर परसेंट की वैल्यू बैक मिल रही है। तो टोटल यहाँ पर जो कंबाइंड बेनिफिट है वो फाइव परसेंट की वैल्यू बैक मिलती है अगर इस कार्ड का यूज़ करके आप फ्यूलिंग कराते हो, स्पेशली indian oil के फ्यूल स्टेशन से। तो अभी तक जो भी बेनिफिट्स इस कार्ड पर मिल रहे थे बेसिकली वो फ्यूल स्पेंड्स पर ही मिल रहे थे, लेकिन इस कार्ड का यूज़ करके अगर आप ऑनलाइन स्पेंड करते हो तो एवरी हंड्रेड के स्पेंड पर फाइव रिवार्ड पॉइंट मिलेगा, जिसकी एक्चुअल वन परसेंट की वैल्यू बैक होती है। तो अगर आप वन हंड्रेड से लेकर फाइव थाउजेंड के बीच में किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर अपनी स्पेंड करते हो तो एवरी हंड्रेड के स्पेंड पर फाइव रिवार्ड पॉइंट आपको मिल जाएगा, लेकिन इसकी एक मंथली कैपिंग है, पर मंथ आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक के ही रिवार्ड पॉइंट अर्न कर सकते हो। और अगर इस कार्ड का यूज़ आप फ्यूलिंग और ऑनलाइन के अलावा कहीं और करते हो, लाइक ऑफलाइन इस कार्ड से अपनी स्पेंड करते हो, तो एवरी हंड्रेड के स्पेंड पर वन एज का रिवार्ड पॉइंट मिलने वाला है। कुछ ऐसे भी कैटेगरीज है अगर वहाँ पर आपकी स्पेंड होती है इस कार्ड से सो रिवार्ड पॉइंट नहीं मिलते। जैसे रेंट पेमेंट करते हो, ज्वेलरी परचेस करते हो, इंश्योरेंस प्रीमियम भरते हो, गवर्नमेंट सर्विस से रिलेटेड कोई ट्रांजेक्शन होती है, तो इन सारी कैटेगरीज के स्पेंड पर कोई भी रिवार्ड पॉइंट ये Credit Card ऑफर नहीं करेगा।
अब जो भी रिवार्ड पॉइंट्स आपको Axis Indian Oil credit card पर मिल रहे हैं, इनको आप रिडीम कर सकते हो गिफ्ट वाउचर के अगेंस्ट पे या फिर जो इनका प्रोडक्ट कैटलॉग है उसके अगेंस्ट में आप रिडीम कर पाओगे। Axis Indian Oil credit card offer करता है टेन परसेंट का discount on movie ticket booking. तो अगर आप बुक माई शो से अपने लिए मूवी टिकट बुक करते हो तो टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अप टू वन हंड्रेड रुपीज़ तक का बेनिफिट आप मूवी टिकट की बुकिंग्स पर ले सकते हो इस कार्ड से। इवन इस कार्ड पर डाइनिंग डिलाइट्स का भी बेनिफिट मिलता है, तो फिफ्टीन परसेंट का ऑफ मिल जाएगा जो इनके पार्टनर रेस्टोरेंट्स हैं। अगर आप इजी डिनर के थ्रू बुकिंग करते हो, order value minimum twenty five hundred rupees होनी चाहिए और मैक्स डिस्काउंट आपको पर ऑर्डर फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक का इस कार्ड के थ्रू मिल सकता है। सो अब जानते हैं Axis Indian Oil credit card के कुछ फीस एंड चार्जेस के बारे में। तो इस कार्ड का यूज करके अगर आप इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन करते हो देन उस केस में थ्री पॉइंट फाइव परसेंट की आपको फॉरेक्स मार्कअप फी देनी पड़ेगी। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि इस कार्ड का यूज करके आप इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन मत करिएगा, अदरवाइज काफ़ी हैवी चार्जेस देने पड़ेंगे। इवन इस कार्ड से अगर आप एटीएम से कैश विड्रॉल करते हो तो जितना अमाउंट विड्रॉल करोगे उस अमाउंट का टू पॉइंट फाइव परसेंट या फिर फाइव हंड्रेड रुपीज़ की आपको फीस देनी पड़ेगी। और इस कार्ड का जो मंथली इंटरेस्ट रेट है वो थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट है, यानी कि अगर आप कार्ड का बिल टाइमली नहीं पे करते हो, जो रिमेनिंग अमाउंट बच जाता है उस पर पर मंथ आपको थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट का इंटरेस्ट बैंक को पे करना पड़ेगा। और अगर इस कार्ड का यूज़ करके आप रेंट पेमेंट करते हो देन उस केस में आपको वन परसेंट की रेंट फी देनी पड़ेगी जो कैप्ड है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ पर। Axis Indian Oil credit card की जो ज्वाइनिंग और एनुअल फीस है वो है five hundred rupees plus GST. अगर आप एनुअल फीस को वेव ऑफ कराना चाहते हो देन उस केस में आपको प्रीवियस ईयर में इस कार्ड से three point five lakh rupees spend करने पड़ेंगे, देन आपकी जो एनुअल फीस है वो वेव ऑफ हो जाएगी। सो ओवरऑल कुछ ही बेनिफिट और चार्जेस के साथ में Axis Indian Oil credit card आता है। अब बात करते हैं यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो जो आपकी एज है वो 18 से 70 ईयर्स के बीच में होनी चाहिए। अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉय हो देन आपकी जो पर मंथ इनकम है वो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास होनी चाहिए। सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो आपकी per month income thirty to thirty five thousand rupees के आसपास पर मंथ होनी चाहिए। और अगर आपके पास में पहले से कोई Credit Card है, काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहे हो, टाइमली बिल वगैरह पे कर रहे हो और आपका सिबिल स्कोर बहुत अच्छा है, उस केस में ये कार्ड आपको बिना इनकम प्रूफ के भी मिल सकता है। अब बात करते हैं कंक्लूजन की कि क्या Axis Indian Oil credit card को लेना चाहिए या फिर नहीं। सो इस कार्ड से अगर आप फ्यूलिंग कराते हो indian oil फ्यूल स्टेशन पे तो आपको फाइव परसेंट की वैल्यू बैक मिल रही है, जो मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा सही है। यानी ऑनलाइन स्पेंड करोगे, ऑफलाइन स्पेंड करोगे तो वहाँ पर आपकी अलग से बचत होगी। इस पर टेन परसेंट का जो मूवी टिकट डिस्काउंट है उसको भी आप हर महीने ले सकते हो, अवेल कर सकते हो। सो मूवीज़ वगैरह देखते हो तो वहाँ पर भी आपको बेनिफिट मिल जाएगा। बस इस कार्ड की जो एनुअल फीस है वो है five hundred rupees plus GST. तो आपको अगर ये नहीं देना है then three point five lakh rupees आपको स्पेंड करना पड़ेगा ईयरली। तो मेरे हिसाब से एनुअल फीस थोड़ी इसकी ज़्यादा है, अगर ये टू फिफ्टी रुपीज़ के आसपास होती है तो सही है, पर इस कार्ड को अगर आप रेगुलर बेसिस पे यूज़ करोगे तो जो माइलस्टोन है थ्री पॉइंट फाइव लाख का उसको भी अचीव कर सकते हो। इस कार्ड का अप्लाई लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आपका कोई और कंफ्यूजन क्वेरी हो इस कार्ड से रिलेटेड तो कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगले वीडियो में।